Hello students, welcome to Axion Academy. Students, एक क्वेश्चन ये है कि अगर आप किसी बाई Convex Lens को वर्टिकली दो पार्ट में Cut करते हैं तो क्या उसकी Focal Length बदल जाएगी, क्या उसकी पावर बदल जाएगी? ये छोटा सा वीडियो इसी पर्पज़ से बनाया गया है। तो अगर आप किसी बाई Convex Lens को वर्टिकली दो पार्ट में Cut करते हैं तो वो एक अलग लेंस बनेगा जिसको बोलेंगे plano Convex Lens. Plano Convex Lens बनने के बाद इसकी Focal Length 2 टाइम्स हो जाएगी और उसकी पावर जो है वो हाफ हो जाएगी। यानी अगर Focal Length 10 सेंटीमीटर रही होगी तो अभी 20 सेंटीमीटर हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ज़बरदस्त ट्रिक के साथ।